नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel में Kab Kitna Kaise में। आज हम बात करने वाले हैं Moov pain relief specialist gel के बारे में। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि हमें इस जेल का इस्तेमाल कब करना चाहिए। आप moov का इस्तेमाल कमर दर्द, गर्दन के दर्द, जोड़ों के दर्द, मोच आने पर कोई नस चढ़ गई है तब कर सकते हैं। शरीर के किसी भी मांसपेशियों के दर्द में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं आपको इसके फ़ायदे के बारे में बता देती हूँ। moov दर्द से राहत देने में मदद करता है, ये मसल्स को रिलैक्स करता है और सूजन को कम करता है। अब हम जान लेते हैं कि हमें moov कितना और कैसे इस्तेमाल करना चाहिए। आपको moov gel उंगली पर निकालकर जो भी अफेक्टेड एरिया है वहां पर उसे लगाना है और हल्के हाथ से सर्कुलर मसाज करना है। आप इस जेल का इस्तेमाल एक दिन में दो से तीन बार अपने ज़रूरत के हिसाब से कर सकते हैं। इसको इस्तेमाल करने के दौरान कुछ सावधानियों का भी हमें ध्यान रखना चाहिए, जैसे इसको 16 साल से कम उम्र के बच्चों पर इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। पाँच दिन तक moov लगाने के बावजूद अगर आपके दर्द में सुधार नहीं हो रहा है तो आप डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। moov को अपने आँख, चेहरे, नाक और कोई भी सेंसिटिव पार्ट पर ना लगाएं। अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है, एलर्जिक है या कटी हुई है तब आप moov का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें। प्रेगनेंसी एंड ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान आप अपने हेल्थ केयर प्रोफेशनल की सलाह के बाद ही इसका इस्तेमाल करें। आप moov को कभी भी फ्रिज में ना रखें। आप इसे स्किन पर हल्के हाथ से लगाएं, ज़्यादा तेज़ से रब ना करें और ओवरडोज ना करें, वरना स्किन रेडनेस, रैशेस की समस्या हो सकती है। इसमें oil of winter green, Nilgiri तेल, टारपीन का तेल, पुदीने का फूल है। ये डिफरेंट साइजेस में अवेलेबल है। 50 ग्राम का प्रोडक्ट मैंने लिया है वन एटी नाइन रुपीज़ में। इसका सेल्फ लाइफ लगभग दो साल है। आपको इसका Purchase Link मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ऐसे और भी वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। Take care, bye bye.